अगर आप विहार बोर्ड मैट्रिक इंटर के स्टुटेंट हो तो हम आपके लिए लाएं हैं काफी बरी ख़बर यहां पर आप जानेंगे कि अस्कूरूट निकलिया विदन कब से लिए जाएंगे और साथ नियो भी जानेंगे कि मैट्रिक का रिजल कब तक आ जाएगा तो यहां पर आएक कि वार्षिक परिक्षा 2020 का मुल्यंकन अब 14 अपरिल तक अस्तकित रहगा इस इसे पूर्व इसे 31 मार्ष तक के लिए अस्तकित किया गया था इसको लेकर बिहार विद्याले परिक्षा समिती परिक्षा नियंतरक ने सभी जीला सिक्षा पदा धिकाड़ी तता सभी मुल्यंकन के अंदर नियंतरक ने कहा कि राज में करोना महमारी से निपर्टने के लिए 14 अपरिल तक लोगडाउन लगाया गया है ऐसे में इससे पूर्व मुल्यंकन करना संभब नहीं हो पाएगा ऐसी इस्तिति में मुल्यंकन 14 अपरिल तक अस्तकित रखा गया है पत्र में जीला सिक्षा पताधिकारी को निर्देश जारी करते हुए कहा कि विस्तारित तिति के आलोग में अपने अधिनस्त मैट्रिक परिक्षा मुल्यंकन केंदर निदेशक को सभी मुल्यंकन केंदरों पर मुल्यंकन कार्य के लिए उपयोग किये जाड़ है उपसकर तथा मुल्यांकन हे तुस्य रह गई उत्तर पुस्तिकाओं कि समुचित सुरिक्षा की वैस्था सुनिश्चित करने के लिए निर्देश जारी किया हैं अब यहां पर देख सकते हैं कि अब जो है पंद्रों के बाद आएगा मैट्रिक परिक्षा का रिजल्ट तो यहां पर ओदेख सकते हैं कि 14 अबर तक मैट्रिक की कांपी नहीं जांची जाएगी तो यहांँ पर देख सकते हैं विहार वद्यावल Красमिति ने अगॉन चौद्धा अपरेल तक लिए मैट्रीक की काउपियों की जंस अस्तागित कर दी है लोगडाून के कारण भूरने पल 31 मर्च तक के लिए काउपियों की जंस अस्तागित की थी अब 15 अपरेल के बाद ही मैट्रीक का रिजल्ट परकासित को पाएगा तो मेरे हिसाब से मार्च अपरेल के तीसरे सब्ता में 21-22 तक मेट्रिक का रिजल्ट आ जाएगा अगर 14 अपरेल 15 अपरेल से कांपी जान सुरू हो गया तब अगर मान के चलिए कि लोफ डाउन किती थी आगे बढ़ गया तो फिर तब मुस्किल है अगर 15 अपरेल से सुरू होती है तो समझ लेजिए कि आप लोग का 21 या 22 अपरेल को आ जाएगा अब हम बात कर लेते हैं स्कूरूटनी के लिए आवेदन के लिए यहां पर देख सकते हैं कि बिहार बोर्ट 15 अपरेल से लिए जा सकते हैं स्कूरूटनी के लिए आवेदन समझ बाद आता पर्ठना यहां पर देख सकते हैं कि बिहार बोर्ट इंटर्मेडियेट परिक्ष लिए जा सकते हैं इसके लिए बोड के अधिकारियों ने बताया कि 14 अप्रेल को लोगडाउन खत्म होने के बाद 15 अप्रेल से लिए जाएंगे अब हम बात कर लेता हैं यहां पर देख सकते हैं कि भागलपूर में कोरोना की स्थितिम्स तेख सकते हैं कि भागलपुर अब वर्डवु 여기서 300 मृगे मार्किल्वे मार करकी वर्डवु को करण फिक दिया गया है आप लोगों में से बता एक कि कौन-कौन मुर्गा खाते हैं कुमेंट करके जरूर बता हैं आप इसी परकार से रोज भीहार बोर्टी समंदित न्यूज को सबसे पहले पाना चाते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को दबा दे वीडियो देखने के लिए धनिवाद जाइए वीडियो के देस्क्र सब्सक्राइब ग्रूप को जोइन कर लेजिए